हलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में विंडो अपडेट इसू को कैसे टूर्वल सूट करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें चल चल रहा है या नहीं चल रहा है उस सिस्टम या लेप्टॉप के अंदर तो पहला चीज यह चेक कर लिजेगा उसके बाद आपको क्या करने के बाद आपको किस में जो भी अपडेट होगा यदि इंस्टॉल नहीं हुआ होगा तो ऑटोमेटिक उसको डाउनलोड करेगा डा इसके बाद यहांपको क्या कर देना है इस तरह से विंड़ॉट उपन हो जाएगा यहा पको क्लिक करने करने के बाद यहाप कशने करने करना के बाद यहाप पर आपको क्लिक करने हो एक लोगद होगा पर आपको क्या इस प्रोसेस जब तक होता है तब तक कि यहां पर आपको वेट करना है कम्प्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा तो आपको क्लोज के उपर आपको क्लिक कर दिने इसके बाद आपको क्लोज कर दिने इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर दिने क्लोज करने के बाद आपको क्या करने system को restart करने के बाद आप चेक कर लिजेगा जो आपका issue आ रहा था वो issue solve हो जाएगा मान लिजे restart होने के बाद भी फिर भी आपका problem solve नहीं हुआ तो आपको क्या करने यहाँ पर search पे click कर देने क्लिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा अब आपको यहाँ पर cmd टैप कर देने हैं टैप करते हैं यहाँ पर फर्स्ट ओप्सन देखी जाएगा command front का इसको उपर आपको right click करने हैं इसके बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा runner minster इसके उपर आपको click करदेने click करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा हम मान लिजे यदि आपके case मेरे इस तरह से window open होता है तो आपको क्या करना है यहाँ पे yes पे click कर देना, yes पे click करते हैं, इस तरह से command front open हो जाएगा, अब आपको क्या करना, यहाँ पे tap कर देना, sfc, space दीजेगा, इसके बाद आपको back select देना है, इसके बाद यहाँ पे tap कर देना है, scan now, इस तरह से tap कर लिजेगा, जैसा मैंने tap किया है, या नहीं तो आप आपको यह command description में मिल जाएगा, या तो आप description में जाके इसको copy कर लिजेगा, यहाँ पे paste कर लिजेगा, paste करते हैं, यहाँ पे आपकी case में भी इस तरह से command आ जाएगा, आपको क्या करना है, यहाँ पे scan now पे click कर देना है, click करते हैं, इस तरह से command run हो जाएगा, तो आपको क् complete होने तक आपको wait करना है करना है झाल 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 कम्पलिट होने के बाद आपको क्या कहना इस विंडो को को यहां से क्लोज कर दिने के बाद आपको क्या करने सिस्टम को रिये स्टार्ट कर लेना आपको सिस्टम जरूर रिये स्टार्ट करना है रिये स्टार्ट होने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपका जो भी इसू होगा वह सारा प्रॉलाम सौल हो गया होगा और प्लीज गाई चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थैंक यू करें आपका जो